ठाकुर के देहत्याग के बाद मा जब विंदावन में थी, उसी समय की बात बताते हुए एक दिन उद्बोधन में कहा देखो बेटी, मैंने राधा रमन से प्राथना की थी, ठाकुर मेरी दोश द्रिष्टी मिटा दो, मैं जिससे कभी किसी का दोश न देखू मा कहती, गल्ती तो व्यक्ती करेगा ही, वह नहीं देखना चाहिए, उससे अपनी ही हानी होती है दोश देखते देखते, अंत में व्यक्ती को दोश ही दिखाई देता है एक बार योगेन मा से माने कहा था, योगेन दोश किसी का मत देखना अंत में नेत्र दूशित हो जाएंगे जैराम बाटी में मा रात में सोई हुई है मैं जिस प्रकार रोज उनके पेरों को दबाती और सहलाती थी, उसी प्रकार आज भी कर रही थी बात चीत के दौरान मा बताने लगी कि किस प्रकार उन्होंने पहले पहल दीक्षा देना शुरू किया देखो बेटी, ठाकुर के देहत्याग के बाद मैं व्रिंदावन गई थी, सभी उनके विरहशोग से दुखी थे एक दिन रात को ठाकुर ने दर्शन दे कर कहा तुम लोग इतना रोती क्यों हो, मैं और भला कहा गया हूँ जैसे इस कम्रे से उस कम्रे में जाने जैसी ही तो बात है एक दिन ठाकुर ने बेटे योगेन अर्थात स्वामी योगानंद को दीक्षा देने की बात कही सुनकर मुझे थोड़ा भै हुआ तथा लज्जा का भी बोध हुआ पहले दिन देखकर लगा यह भला क्या है लोग क्या सोचेंगे सभी कहेंगे मा अभी से शिश्य बनाने लगी लगातार तीन दिनों तक ठाकुर वह एक ही बात कहते रहे मैंने उसे दीक्षा नहीं दी है तुम ही दो क्या मंत्र देना होगा यह भी उन्होंने बता दिया मैं उस समय बेटे योगेन से बात नहीं करती थी थाकुर ने बेटी योगेन अर्थाक योगेन मा के माध्यम से उससे बात करने के लिए कहा तब मैंने बेटी योगेन से यह बात कही उसने बेटे योगेन से पूछ कर जाना कि ठाकुर ने उसे मंत्र नहीं दिया है ठाकुर ने बेटे योगेन को भी दर्शन देकर मुझसे मंत्र लेने को कहा उसने यह बात मुझसे कहने का साहस नहीं किया जब मैंने देखा कि उन्होंने दोनों लोगों को ही कहा है तब मैंने उसे मंत्र दिया इस बेटे योगेन से ही मेरे दीक्षा देने की शुरुवात की योगेन ने मेरी बहुत सेवा की वैसी कोई और नहीं कर सकता केवल शरत ही कर सकता है योगेन के बाद से शरत ही कर रहा है मेरा जंजट वहन करना बहुत कठिन है बेटी शरत के सिवा मेरा भार और कोई नहीं ले सकता गोलाब, योगेन, अर्थात योगेन मा इनके नहीं रहने पर मेरा कलकत्ता रहना संभव नहीं होता जब मा जराव माटी में थी, तो राची से एक भक्त ने आकर मा से कहा आपको कुछ दिनों के लिए ले जाने आया हूँ किराय का मकान आदी सब ठीक कर आया हूँ मा ने पूछा, शरत को मालूम है? भक्त ने कहा, नहीं मा ने कहा, तब तो मेरा जाना नहीं हो सकता शरत आकर लोट गया है, पहले कलकत्ता जाऊंगी यदि वर्क कहेगा, तब देखा जाएगा भक्त ने कहा, मा, मैंने तो सारी तयारी कर रखी है मा ने कहा, तुमने जाने बिना पहले से तयारी क्योंकि? भक्त चला गया मा ने बाद में कहा, देखो बेटी, ये लोग सोचते हैं, मुझे ले जाना बहुत आसान है ये लोग केवल उत्साह दिखाना ही जानते हैं और एक बार ढाका में लोगों ने अखबार में छपवा दिया कि मैं वहाँ जाऊंगी जबकि मैं कुछ भी नहीं जानती दो-चार दिन सभी लोग कर सकते हैं मेरा भार लेना क्या सहज है शरत के सिवा और कोई भार ले सकता है ऐसा तो देखा नहीं वहाँ मेरा वासुकी है सहस्त्र फणों से कितना काम करता है जहां से पानी गिरता है वही छाता लेकर उपस्थित रहता है एक दिन एक स्त्री भक्त के अपने किसी सहेली के साथ मन मुटाव की बात कहने पर माने उससे कहा था देखो बेटी मनुष्य से प्रेम करने पर दुख कष्ट उठाना ही पड़ता है भगवान से जो प्रेम कर सकता है वही धन्य है उसे कोई दुख कष्ट नहीं रहता और एक दिन किसी स्त्री भक्त ने मा से ठाकुर पूजा सीखना चाहा तो माने कहा देखो तुम लोग संसार में रहती हो यह सब नहीं कर सकोगी उनका नाम जितना मिला है उतना ही करके देखो उतना करने से ही सब होगा एक पार माने मुझे रेशम का एक वस्त्र दिया किसी ने इस पर आपत्ती करते हुए कहा केवल उसे ही कपड़ा क्यों दे रही हो मा और भी तो पांच लोग हैं मा ने उत्तर दिया मैं उसे नहीं दूँगी तो और कौन देगा उसका और कौन है बोलो तू राधू की बीमारी के कारण मा बोस पाड़ा में निविदिता स्कूल के किराई के बोर्डिंग वाले मकान में निवास कर रही थी मैं उनकी सेवा के लिए वहा थी एक दिन मा ने मुझे ठाकुर को भोग देने को कहा मैं भोग देने का कोई मंत्र आदी नहीं जानती थी इसलिए मा से बोली मैं तो मा ठाकुर को किस तरह भोग दिया जाता है नहीं जानती तब माने कहा देखो बेटी ठाकुर को अपना समझ कर कहना आओ, बैठो, लो, खाओ और सोचना कि वे आएं हैं, बैठे हैं, खा रहे हैं अपने जनों के लिए क्या मंत्र तंत्र की जरूरत पढ़ती है? वह सब तो वहां होता है जैसे महमान आने पर उनका आदर सत्कार किया जाता है, उसी तरह अपने जनों के पास उन सब की आवशक्ता नहीं पढ़ती उन्हें जिस भाव से दोगी, वे उसी भाव से ग्रहन करेंगे उसके बाद उन्होंने भोब देने का एक मंत्र मुझे सिखा दिया मा ने एक पार किसी भक्त से कहा था देखो बेटा, तुम लोगों पर विपत्ती नहीं आएगी, ऐसा नहीं है वह तो आएगी ही, पर वह रहेगी नहीं देखोगे, पैरों के नीचे के पानी की तरह निकल जाएगी एक भक्त ने मा से पूछा था इतना तो जब तब किया, कुछ भी तो नहीं हुआ उत्तर में मा ने कहा, यह क्या साग मचली है, जो कीमत दिया और खरीद लिया जैराम वाटी में मा के संबंधी लोग, तरह तरह से मा को सताते मा ने एक दिन नाराज होकर कहा था देखो, तुम लोग मुझे अधिक न सताओ इसके भीतर जो है, यदि एक बार फुफकार मारे तो ब्रम्हा, विश्नु, महेश किसी में सामर्थे नहीं कि तुम्हारी रक्षा कर सके 1919 इस्वी में मा उस समय कोयाल पाड़ा में थी दशहरे के दिन कई भक्तों ने मा के चरणों में कमल के फूल चढ़ा कर पूजा की और चले गए बाद में मा ने मुझसे पूछा आज क्या है जो लड़कों ने पैरों में फूल दिया? मैंने कहा, आज दशहरा है इसी लिए मा ने थोड़ा हसकर कहा, अरी मा, क्या मैं मनसा हूँ? बाद में ठाकुर की और हाथ जोड़कर बोली वे ही मनसा, गंगा, सब है राधू वायू विकार के कारण पागलों जैसी अवस्था में कोयाल पाड़ा में थी कई बार मा उसे खिलाती वह मू में खाना भर कर प्रायह मा के शरीर पर उगल देती एक दिन मा परिशान होकर मुझसे कहने लगी देखो बेटी, इस शरीर अर्थात अपने को दिखा कर को देव शरीर जानना इससे और कितना अत्याचार सहन होगा इश्वर को छोड़, मनुष्य क्या इतना सहन कर सकता है ठाकुर ने कभी मुझे फूलों से भी चोट नहीं की कभी भी तुम छोड़कर तू तक नहीं कहा एक बार मुझे लक्ष्मी समझकर तू कहने के बाद कितने बेचैन हो उठे थे वे दांतों से जीप दबाते हुए बोले अरी तुम हो, बुरा मत मानना मैंने लक्ष्मी समझकर तू कह दिया इन लोगों ने मुझे जला डाला बेटी इस बार ठाकुर्प राधु को किसी प्रकार ठीक कर दे अब और नहीं देखो बेटी मेरे रहते ये लोग कोई मुझे पहचान नहीं सकेंगे बाद में सब जानेंगे उद्बोधन में मा की अंतिम बीमारी के समय एक दिन कोई साधु मा को देखने के लिए आए मा सोई हुई है साधु मा के पैरों पर हाथ फेरने लगे उस समय मा के सिर पर कपड़ा नहीं था साधु के चले जाने पर मा मुझसे कहने लगी मेरे सिर पर कपड़ा नहीं था कपड़ा क्यों नहीं डाला क्या मैं मर गई हूँ अभी से यह कर रही हो इस समय मा को बड़ी अरुची है कुछ भी खा नहीं पाती जरा सा भात खाती है एक दिन खाने के समय डॉक्टर कांजी लाल वहां उपस्थित हुए उन्हें लगा कि मा के भात की मात्रा अधिक है अतह वे मा के सामने ही मुझसे बोले तुमसे मा की सेवा नहीं होगी मैं कल दो नर्स मा की सेवा के लिए लाऊंगा तुम्हें अब सेवा नहीं करनी होगी डॉक्टर बाबो की बात सुनकर मा ने बाद में कहा हाँ भा सोचता है कि मैं उन जूता पहने हुए लड़कियों की सेवा लूँगी यहा मुझसे नहीं होगा तुम मेरा काम का जैसे करती हो करोगी कांजिलाल क्यूँ मेरे भोजन को लेकर इतना हंगामा कर रहा है मैं भात क्या खा पा रही हूँ यह बात तो वह जानता नहीं इसके कुछ दिन बाद ही मा का भात खाना बंद हो गया एक दिन माने कहा देखो उस दिन कांजिलाल मेरा भात खाना देखकर नाराज हुआ था उसी से मेरा भात खाना एक तम से बंद हो गया इस समय मा का स्वभाव एक तम पांच वर्ष की बच्ची के समान हो गया था एक दिन रात के बारह बजे जब मैं उन्हें खिलाने गई तो माने रट पकड़ लिया मैं नहीं खाऊंगी तुम्हारी बस एक ही बात मा खाओ और बगल में डंडी लगाओ अर्था थर्मोमेटर मा खाना नहीं चाहती यहां देखकर मैंने कहा तो क्या मा महराज को बुलाओं कई बार महराज का नाम लेने पर वे खा लेती लेकिन इस बार उन्होंने रुष्ट होकर खाने से एक्तम इंकार कर दिया बोली बुलाओ शरत को मैं तुम्हारे हाथ से नहीं खाऊंगी महराज सुनते ही जल्दी से मा के पास आए मा महराज को बिठा कर बोली जरा हाथ फेर दो तो बेटा और उनके दोनों हाथों को पकड़ कर बोली देखो ना बेटा ये लोग मुझे कितना तंग करती है ये लोग केवल खाऊ खाऊ की रट लगाती है और बगल में डंडी लगाना जानती है तुम इससे कह दो कि मुझे परिशान न करे महराज ने कहा नहीं मा ये लोग और आपको तंग नहीं करेंगी इस तरह सांत्वना देकर महराज ने पूछा मा आप थुड़ा खाएंगी मा ने कहा दो महराज ने मुझे खाना लाने को कहा यह बात सुनते ही मा ने कहा नहीं तुम मुझे खिला दो मैं इसके हाथ से नहीं खाऊंगी फीडिंग कप में दूद डाल कर मैंने महराज के हाथ में दिया उन्होंने किसी तरह उन्हें थोड़ा सा पिलाया और कहा मा थोड़ा सुस्ता कर पिजिए सुनते ही मा ने कहा देखो तो कैसी सुन्दर बात मा थोड़ा सुस्ता कर पिजिए यह बात क्या ये लोग कहना नहीं चानती देखो तो बच्चे को इतनी रात में कश्ट दिया जाओ बेटा जाकर सोओ कहकर महराज के शरीर को हाथ से सहला दी बाद में महराज ने मच्छरदानी गिरा कर कहा अब आता हूँ मा मा ने कहा आओ बेटा बच्चे को कितना कश्ट हुआ शरीर त्याग से कुछ दिन पहले से ही मा राधु की कोई खोज खबर नहीं ले रही थी एक दिन मा ने उससे कहा देख तू जैराम बाटी चली जा अब यहां मत रहना फिर मुझसे बोली शरत से कहो इन लोगों को जैराम बाटी भेज दो मैंने पूछा इनको क्यूं वापस भेजने को कह रही है राधु के बिना क्या आप रह पाएंगी मा ने कहा खूब रह पाऊंगी अब मन हटा लिया है मा की यह बात मैंने योगेन मा और शरत महराज को बताई योगेन मा ने तब आकर पूछा क्यों मा उन्हें वापस भेजने को क्यों कह रही हो उत्तर में मा ने कहा योगेन इसके बाद उन्हें वहीं जो रहना होगा हर जा रहा है उसके साथ ही भेज दो मन हटा लिया है अब नहीं चाहती योगेन मा ने कहा ऐसी बात मत कहो मा तुम्हारे मन हटा लेने पर हम लोग किस तरह रहेंगी मा ने कहा योगेन माया काट चुकी हूँ अब और नहीं योगेन मा ने कुछ न कहकर शरत महाराज को सारी बाते बताई उन्होंने कहा तब मा को और नहीं रखा जा सकता राधु पर से जब मन को हटा चुकी है तब और अब आशा नहीं है मैं वहीं खड़ी थी महराज ने मुझसे कहा देखो तुम लोग मा के पास अधिकांश समय रहती हो प्रयास करके देखो क्यथी मा का मन थोड़ा सा राधु के उपर लौट आए लेकिन हमारे हजारों प्रयासों के बाद भी कुछ नहीं हुआ एक दिन मा ने जोर देकर कहा जिस मन को हटा लिया है वह और नीचे नहीं आएगा समझ लो देहत्याग के दो तिन दिन पहले मा ने शरत महराज को बुला कर कहा शरत मैं चली योगेन, गोलाप ये सब रही इन्हें देखना पुलाप मैं ये स्याओ नहीं हुआ है